Hi friends, welcome हमारे GS India YouTube channels पर। ये हमारा शॉर्ट नंबर 48 है। आज का टॉपिक है हमारा Mental Health Nursing, या यूँ कहें आप Psychiatry। क्या है Mental Health Nursing कहें या Psychiatry, आप समझ सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के जितने भी नर्सिंग एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि जो Mental Health Nursing का जो सब्जेक्ट होता है या टॉपिक होता है वो सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, क्योंकि सभी का ये टॉपिक होता है, वो कोई भी नर्सिंग एग्जाम्स हो, ठीक है। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर ये क्वेश्चन ऑल स्टेट के जितने भी CHO Exams होते हैं इनके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। ऑल स्टेट के ANM, staff nurse, GNM, BSc nursing, post BSc nursing के जो इंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं इसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। इसके अलावा जो पीसीएस के नर्सिंग ऑफिसर के एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, जैसे कि उत्तर प्रदेश के पीसीएस के नर्सिंग ऑफिसर के एग्जाम्स होते हैं, एमपी में भी होते हैं और भी अदर स्टेट में होते हैं, दिल्ली में होते हैं, बिहार में होते हैं, ठीक है। इन सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो गए जितने पीसीएस के भी नर्सिंग एग्जाम्स होते हैं, ठीक है। यूपीपीएससी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है एंड बिहार एएनएम के लिए बीएफयूएचएस, एमपीएचडब्ल्यू, नर्सिंग स्टाफ और एएनएम एग्जाम्स के लिए भी very very important role play करेंगे। ESIC nursing exams, AIIMS, PGI nursing, सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए, आर्मी नर्सिंग, सीआरपीएफ नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम्स आल्सो। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ें, फिर इसके बाद आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये दिया गया आपकी स्क्रीन पर। इंटरव्यू के दौरान नर्स ने ध्यान दिया कि एक मरीज कुछ नए नए शब्दों का प्रयोग कर रहा है जिसका वास्तव में कोई अर्थ नहीं होता। इसे नर्स क्या रिकॉर्ड करेगी? During the interview the nurse notice that a patient is using some new words that don't really mean anything. What will the nurse record? आपको दिए गए आंसर में से राइट आंसर बताना है जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है। क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट करें जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या है? ऑप्शन सी, नियो नियोलॉजिज्म कहेंगे। क्या कहेंगे? Neologism. Option C is the right answer. Neologism का मतलब होता है नए नए शब्दों की रचना करना, नए नए शब्द गढ़ना या नए नए मुहावरे बनाना, ठीक है। तो इसे नियो नियोलॉजिज्म के नाम से जाना जाता है, नियोलॉजिज्म के नाम से जाना जाता है। इंटरव्यू के दौरान नर्स ने ध्यान दिया कि एक पेशेंट नए नए शब्दों की रचना कर रहा है या नए नए शब्द बोल रहा है, वास्तव में उनका मतलब कुछ है नहीं, ठीक है, वास्तव में उनका मतलब कुछ है नहीं, तो उसके लिए जो टर्म्स इस्तेमाल किया जाता है नियो नियोलॉजिज्म इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मीनिंगलेस की बात की गई है, मीनिंगलेस भी हो सकते हैं, मीनिंगफुल भी हो सकते हैं, और नए शब्दों का निर्माण ही नियोलॉजिज्म कहलाता है। क्या किसी प्रकार की नए शब्द की रचना करना या फ्रेजेस का निर्माण करना या कोई भी ऐसी शेरो शायरी बनाना, कोई भी ऐसी शेरो शायरी बनाना जिसका कुछ मतलब हो या ना हो, ठीक है, मतलब किसी भी चीज़ का नया निर्माण करना, न्यू फॉर्मेशन, ठीक है, ये क्या कहलाएगा? नियोलॉजिज्म कहलाएगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ओके, आप ध्यान देना एग्जाम्स में कुछ भी दिया जा सकता है नए शब्दों की गणना करने के लिए या नए टर्म्स का इस्तेमाल करना, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टू, क्वेश्चन नंबर टू पढ़े फिर आंसर बताएं। निम्न में से किस विटामिन की कमी के कारण यहाँ पर लिखना है डिमेंशिया हो सकता है। यहाँ पर deficiency of which of the following vitamin can cause the dementia, क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हो।
ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ऑल ऑफ the above, ये सभी, ठीक है। डिमेंशिया इन सभी विटामिन की कमी के कारण हो जाता है, जैसे कि विटामिन बी थ्री और vitamin D and B twelve, और भी विटामिन होते हैं, जितने भी विटामिन बी होते हैं, ठीक है, विटामिन बी के जितने भी अंतर्गत अंतर्गत आते हैं, जैसे कि बी कम्प्लेक्स विटामिन के अंतर्गत कौन कौन से आएंगे, विटामिन बी वन आएगा, बी टू आएगा, बी थ्री आएगा, बी फोर, मतलब सारे विटामिन, ठीक है, जितने भी विटामिन होते हैं ये बी वाले, ठीक है, ये क्या है, याददाश्त को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। इसके अलावा विटामिन डी थ्री भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और ये जो जितने दिए गए ऑप्शन हैं इन सभी ये डिमेंशिया के कारण हो सकते हैं। अगर इन चीज़ों की कमी होती है इन विटामिन की तो आपके बॉडी में तो आपको डिमेंशिया हो सकता है, ठीक है। और आपको पता होगा जब हम डी थ्री के बारे में, विटामिन बी के बारे में पढ़ा रहे थे, मान लो एक बात, एक, एक बात ऐसा सोचो कि यहाँ पर भी कोई विटामिन लिखा गया है ऑप्शन सी पर, मान लो कि विटामिन सी लिखा गया, क्या लिखा गया, विटामिन सी, तब आपका आंसर क्या होगा, तब आपका आंसर विटामिन बी थ्री माना जाएगा आंसर, ठीक है, विटामिन बी थ्री, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि थ्री डी एक लक्षण होता है, ठीक है, किस विटामिन के कारण होता है, तो आपको ने बताया था कि नियासिन की कमी के कारण ऐसा होता है, किसमें, नियासिन। और नियासिन की कमी के कारण बॉडी में कौन सी डिसीज होती है, आपने बताया होगा, कई बार मैंने बताया, प्लग्रा डिसीज होती है, ठीक है। प्लग्रा डिसीज के ये तीन लक्षण होते हैं, ठीक है, तीन करेक्टर होते हैं, कौन से, थ्री डी, ठीक है, डायमेंशिया, डायरिया, ये सारी चीज़ें बताई थी मैंने, तो उसी में से एक लिया गया ये, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि नियासिन भी अगर लिखा हो तभी आंसर सही माना जाएगा, ओके। यहाँ पर ये उपरोक्त सभी आंसर होगा क्योंकि सभी जिम्मेदार होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। यहाँ पर देख लें, डिमेंशिया के बारे में बताया गया है कि डिमेंशिया जो डिसीज होती है ये कैसे डिसीज होती है, एक प्रकार की ये मानसिक रोग होता है। कैसा होता है, मानसिक रोग होता है, ध्यान रखना आपको। ये लिखा है serious mental problem caused by brain disease और इंजरी, ठीक है, ब्रेन में, मस्तिष्क में चोट लगने की वजह से भी ऐसा होता है जो डिमेंशिया का कारण बनता है। और या तो विटामिन या न्यूट्रिशन की जैसे कमी हो जाती है। न्यूट्रिशन से हम समझेंगे विटामिन, वो विटामिन कौन कौन से होते हैं, जैसे कि बी के सभी विटामिन, ठीक है, विटामिन जैसे कि बी वन बी थ्री ये सारे रोल प्ले करते हैं, और विटामिन डी भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आपको ध्यान रखना है ये न्यूट्रिशन में विटामिन की कमी के कारण ऐसा होता है और चोट लगने की वजह से भी डिमेंशिया हो जाता है। डिमेंशिया का मतलब ये होता है ये अफेक्ट करता है आपकी थिंकिंग को, आपकी सोचने समझने की क्षमता को क्या करता है, प्रभावित करता है। आप किसी भी चीज़ को क्या करते हैं, ज़्यादा लंबे समय तक लर्न नहीं कर पाते, ठीक है, लॉस ऑफ मेमोरी आप समझ सकते हैं, ठीक है। मेमोरी क्या होती है, काफ़ी हद तक लॉस होने लगती है, ठीक है, आप ज़्यादा ज़्यादा लंबे समय तक आप इसे याद नहीं कर पाते तो उसी को डिमेंशिया कहा जाता है। अगर हम ज़्यादा बात करें कि लॉस ऑफ मेमोरी मतलब बहुत ही लंबे समय तक, तो उसे कोमा भी कहा जाता है। आपने सुना होगा कोमा एक टर्म से इस्तेमाल किया जाता है, कोमा कहा जाता है कि वो बंदा कोमा में चला गया, इसका मतलब क्या है, वो शून्यता अवस्था में चला गया। ये बहुत लंबे समय तक भी हो सकता है, ठीक है। तो उसी की तरह आप समझे कि उसी का एक करेक्टर होता है डिमेंशिया, ठीक है। चोट लगने की वजह से याददाश्त का कमज़ोर हो जाना, किसी चीज़ को याद न कर पाना, ये डिमेंशिया के लक्षण होते हैं। लेकिन ये कोमा क्या होता है, ये कंप्लीटली लॉस ऑफ मेमोरी होता है, ओके। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थ्री।
क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़े फिर आंसर बताएं। जब व्यक्ति अपनी गलती को दूसरों पर थोपता है क्या कहलाता है? When a person imposes his mistake on others what is called. आपको बताना है क्या कहा जाएगा इसे। दिए गए ऑप्शन में से राइट आंसर आपको चूज करना जो सबसे बेस्ट आंसर हो। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, प्रोजेक्शन कहलाता है। क्या? प्रोजेक्शन, प्रक्षेपण कहा जाता है हिंदी में, लेकिन आप इसे इंग्लिश में ध्यान रखेंगे तभी आंसर आप करेक्ट कर पाएंगे एग्जाम्स में, ठीक है। तो ध्यान रखना आपको प्रोजेक्शन कहा जाता है। जब एक व्यक्ति अपनी गलती को क्या करता है, दूसरों पर थोपता है। आपने देखा होगा बहुत से ऐसे बंदे होते हैं, ठीक है, तो उसे क्या कहा जाता है, प्रोजेक्शन कहा जाता है। मेडिकल टर्म्स में इसे यूज किया जाता है। आप देख लीजिए यहाँ पर कि प्रोजेक्शन के मतलब क्या क्या होते हैं, कैसे क्या होता है। ये लिखा है terms most commonly use to describe the defensive projection attributing one's own the unacceptable urge to another. इसका मतलब ये है कि कोई भी व्यक्ति जो प्रोजेक्शन वर्ड है इसे डिफेंस, डिफेंस के रूप में इस्तेमाल करता है, ठीक है। डिफेंस का मतलब ये है कि कोई कहेगा कि नहीं मैंने ऐसी बात, कोई बंदा एक ऐसी बात कहता है और दूसरों, दूसरे उसकी शिकायत करते हैं तो वो कहेगा कि नहीं ये तो मैंने बात नहीं की थी, तो दूसरों ने कही थी। ये तो मान लो कि ये गजोधर है और ये पप्पू है, गजोधर पप्पू पर इल्ज़ाम लगा रहा है कि ये इसने ऐसा कहा, गजो पप्पू ने ऐसी बात कही, लेकिन पप्पू कह रहा है नहीं मैंने तो ऐसी नहीं की, ये तो, ये तो गजोधर ने कही, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि ये एक, एक दूसरे पर थोपते हैं बात अपनी, ये अपने आप को डिफेंस करने के लिए दूसरे पर बात, बात थोपता है। इसी को कहेंगे कि ये साइकोलॉजिकल डिफेंस मैकेनिज्म। क्या कहेंगे? Psychological defence mechanism. Okay, तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि मतलब साइकोलॉजिकल रूप से क्या करता है, अपना बचाव करता है कि नहीं मैंने ऐसा नहीं कहा, ये तो दूसरे ने कहा था ऐसा। ओके, एग्जाम्पल दे के जैसे मैंने समझाए गजोधर और पप्पू का, ठीक है। पप्पू ये ऐसी बात कहता है, लेकिन गजोधर जब भी कहता है कि ये तो बात समाज में जब पता चलती है तो ये बात पप्पू ने कही, पप्पू कहता है कि नहीं मैंने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं, ठीक है। समझ गए होंगे एग्जाम्पल के तौर पर। अब ये जो प्रोजेक्शन वर्ड है इसको जो इस्तेमाल किया गया था साइकोलॉजिकल डिफेंस मैकेनिज्म के रूप में, सबसे पहले ये अन्ना फ्रायड के द्वारा इस्तेमाल किया गया था। ये हैं स्पेशलिस्ट जिनके द्वारा ये इस्तेमाल किया गया था प्रोजेक्शन वर्ड। इन्होंने यही बात बताई थी कि किसी प्रकार की यहाँ पर unwanted thought, feeling, motives on, on to others person, इसका मतलब ये है कि अपनी गलती दूसरों पर थोप देना, ठीक है। किसी प्रकार की हो सकती है, फीलिंग हो सकती है, थॉट हो सकते हैं, मोटिव्स हो सकते हैं कि नहीं मैंने ऐसा नहीं किया तो दूसरों ने कहा था, मैं तो ऐसे ही बात कर रहा था, ठीक है। तो इसे सबसे पहले इस्तेमाल किया था अन्ना फ्रेड ने इस्तेमाल किया था। तो ये कैसा है, साइकोलॉजिकल डिफेंस मैकेनिज्म है। ओके, तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे थोड़ा बहुत आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर पढ़ें फिर आंसर बताएं। ये लिखा है हिस्टीरिया किस अंग से संबंधित है? Hysteria is related to which organs. क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट करें जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। क्या? वोम और यूट्रस। क्या लिखा है? वोम और यूट्रस, ठीक है। ये यूट्रस या गर्भ से संबंधित होता है, ध्यान रखना गर्भ या गर्भाशय से हिस्टीरिया वर्ड संबंधित होता है। अब एक बात समझे यहाँ पर, ये यूटेरिया, ये जो सॉरी हिस्टीरिया जो शब्द है ना, हिस्टीरिया शब्द ये ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है। और हिस्टीरिया का जो मतलब होता है ये रिलेटेड किससे होता है? ये यूट्रस से रिलेटेड होता है। किससे? यूट्रस से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो कहा जाता है ऐसा, मतलब ज़्यादातर हिस्टीरिया उन्हीं महिलाओं को होता है, ठीक है, महिलाओं में ज़्यादा प्रचलित है हिस्टीरिया का मतलब आप समझ सकते हैं एक, एक प्रकार के सीजर्स या दौरे वगैरह, ठीक है। बाकी सिम्टम्स मेंशन है, अभी समझेंगे डिटेल्स में। तो हिस्टीरिया में कहा जाता है कि इसमें हिस्टेरेक्टोमी कर दी जाती है, तो ये लक्षण हो जाते हैं हिस्टीरिया के, ठीक है। मतलब गर्भ या गर्भाशय वगैरह क्या कर दिया जाता है, निकाल दिया जाता है, तो उन महिलाओं को क्या होता है, हिस्टीरिया की प्रॉब्लम्स हो जाती है, हिस्टीरिया के जैसे लक्षण हो जाते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे आप कुछ टर्म्स मेंशन किए गए जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे समझने में इसको अच्छे से। The hysteria name came from the Greek word was used for the uterus, ठीक है, इन एंशियंट टाइम, मतलब पुराने समय में पहले इस्तेमाल किया जाता था। अगर बात करें इसे हिस्टीरिया को प्रेजेंट में क्या कहा जाता है, वर्तमान में क्या कहता है, तो इसे कन्वर्जन डिसऑर्डर कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर मैंने मेंशन किया कन्वर्जन डिसऑर्डर नाउ, ठीक है। इसे आजकल nowadays it is used words is very famous conversion disorder, ठीक है। तो ध्यान रखना है, फॉर्मली कॉल्ड दी हिस्टीरिया कहा जा रहा है कि पहले इसे कहा जाता था hysteria, a type of the mental disorder. कैसा होता है? एक प्रकार का मेंटल डिसऑर्डर होता है in which a wide variety of the sensory and motor the psychiatric and disturbance may occurs, कि ये, ये सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है, ठीक है। मोटर्स या साइकेट्रिक या सेंसरी, ये सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है किसमें? हिस्टीरिया में, ठीक है। देखिए दो तीन पॉइंट जो याद करने काबिल है। देखिए हिस्टीरिया का संबंध किससे है? वोम या यूट्रस से, एक बात ध्यान रखना। दूसरा बात क्या है, हिस्टीरिया का जो वर्तमान में नाम लिया जा रहा है कन्वर्जन डिसऑर्डर है। एक अभी क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम्स में कि हिस्टीरिया निम्न से किसके अंतर्गत आएगा, तो आपको ध्यान रखना ये कन्वर्जन डिसऑर्डर के अंतर्गत आता है, ठीक, ये बात ध्यान रखना है, कन्वर्जन डिसऑर्डर के अंतर्गत ये आता है। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर मेंशन किया गया है, इसके सिम्टम्स वगैरह क्या होते हैं, लक्षण कैसे दिखते हैं, ठीक है। Symptoms of the hysteria include the partial paralysis हो जाता है, ठीक है, पार्शियल मतलब आंशिक रूप से थोड़ा बहुत, हेलुसिनेशन भ्रम वगैरह, एंटी नर्वसनेस और काफ़ी व्याकुलता होती है, एंड सेक्सुअल डिजायर, सेक्स करने की बहुत ज़्यादा इच्छा होती है, एंजाइटी चिंता, फेंटिंग मूर्छित हो जाते हैं, एजिटेट एंटी इरिटेबिलिटी, बहुत ज़्यादा उनको चिंता होती है और बहुत चिड़चिड़ी हो जाती हैं वो महिलाएँ, ठीक है। पुरुषों में भी इसके लक्षण होते हैं, लेकिन मोस्टली ये जो लक्षण देखे जाते हैं या उभरते हैं ये देखे जाते हैं महिलाओं में, ठीक है। उनकी सेक्स करने की बहुत इच्छा होती है या ऐसी इच्छा पूरी ना हो पाना, इंसोमेनिया हो जाता है, मतलब ये अनिद्रा की वजह से भी उन्हें हिस्टीरिया हो जाती है, वो कम सो पाती हैं, ठीक है, या अधिक जगती हैं रात में, या या भरपूर नींद नहीं ले पाना, ये भी लक्षण है, ठीक है, हिस्टीरिया को। तो ध्यान रखना ये सभी लक्षण हैं हिस्टीरिया के, ओके। कभी हंसने लगना, कभी अचानक से रोने लगना, कभी उनकी आ, मतलब अलग अलग तरह की इच्छाएँ होना। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे आप, ये हिस्टीरिया के सिम्टम्स होते हैं।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया है एक मरीज जो नर्सिंग स्टाफ के शब्दों की नकल करता है क्या कहलाएगा? What is a patient who imitate the words of a nursing staff called. यहाँ पर नर्सिंग स्टाफ का मतलब है कि कोई भी हेल्थ वर्कर होगा, ठीक है, उसकी अगर कोई एक पेशेंट नकल करता है तो क्या कहेंगे उसे, इसके लिए क्या टर्म्स इस्तेमाल किया जाएगा। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा। क्या ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा? एकोलेलिया कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम्स में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। ज़्यादा जो मेंटल हेल्थ नर्सिंग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो फोबिया को लेके पूछे जाते हैं या इकोलेलिया या या इकोप्रेक्सिया को लेके पूछे जाते हैं। ये टर्म्स हम पिछले वीडियो में कई बार डिफाइन कर चुके हैं, तो आप वहाँ पर जरूर देख लेना। आ, एक मरीज या पेशेंट है या कोई भी बंदा है, कोई भी कोई भी हो सकता है, ठीक है, या नर्सिंग स्टाफ या हेल्थ वर्कर के बातों या शब्दों की नकल करता है उसे इकोलेलिया कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। यहाँ पर देख ले, इकोलेलिया मीन्स होता है meaningless repetition of another person spoken word as a symptoms of the psychiatric disorder, ठीक है। ये साइकेट्रिक डिसऑर्डर के लक्षण कह सकते हैं आप इसे, और ये सब चीज़ों का क्या करता है वो नकल करता है या मीनिंगलेस बातें करता है, ठीक है, इसे इकोलेलिया कहा जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए सब्सक्राइब करना, लाइक करना और हमारा नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए जरूर सब्सक्राइब करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके, और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, ठीक है। नोट्स परचेज करने के लिए हमारे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे आप अपना नाम एड्रेस लिखकर मैसेज करें और आप क्या कर रहे हैं ये जरूर बताएं, ठीक है, किस चीज़ की तैयारी करें। Thanks for watching, thank you, bye bye, take care.